आप सभी के फेवरेट सीरियल udaariyaan के अपकमिंग ट्रैक में हुआ ज़बरदस्त धमाका। नमस्कार, मैं सृष्टि आप सबका स्वागत करती हूँ Bollywood Spy में। वेल, जैसा कि आज के एपिसोड में हमने देखा कि nehmat अपने नानू के साथ जाती हैं वोट देने के लिए और उनके वोट देने से पहले ही अद्वैत और ekam में आमना सामना होता है, लेकिन एंड मोमेंट पर हरलीन आकर उस झगड़े को रोक लेती हैं और कहीं ना कहीं ekam और हरलीन एक साथ जाने लगते हैं। लेकिन जब nehmat बाहर आती है अपने नानू के साथ तो वो ekam और हरलीन को एक साथ देखकर खुश हो जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि nehmat अपने नानू को लेकर हॉस्पिटल जाती है अपने आप को सही प्रूफ करने के लिए, कुछ सबूत जुटाने के लिए। लेकिन जैसे ही nehmat पहुंचती है तो वहां पर जिस नर्स ने उन्हें इंजेक्शन दिया होता है, बार-बार नींद के इंजेक्शन, उस नर्स से जब जाकर nehmat सच्चाई पूछती है तो वो नर्स साफ तौर पर ये प्रूफ कर देती है कि nehmat के मिसकैरेज के कारण शायद nehmat ट्रॉमा में है और ऐसे में nehmat बेकाबू हो जाती है और चिल्लाने लगती है उस नर्स के ऊपर। लेकिन दूसरी ही तरफ nehmat को उनके नानू घर लेकर जाते हैं और इसी के साथ साथ हम देखते हैं कि nehmat ने एक बहुत ही प्यारा सा वैलेंटाइंस डे सरप्राइज ekam और साथ ही साथ हरलीन के लिए डेकोरेट किया है। और ऐसे में जब ekam और हरलीन वहां पर पहुंचते हैं तो दोनों ही शॉक हो जाते हैं कि कितना खूबसूरत सा सरप्राइज है। ekam को लगता है हरलीन ने किया है और हरलीन को लगता है ekam ने किया है, लेकिन बाद में ekam समझ जाते हैं कि ये सरप्राइज किसी और ने नहीं बल्कि nehmat ने प्लान किया है। और बातों ही बातों में ekam और हरलीन जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा क्लोज़ होने लगते हैं और ekam हरलीन को propose कर देते हैं कि क्या तुम मुझसे शादी करोगी। और ऐसे में हम देखते हैं कि पीछे से nehmat ये सारी चीज़ें देख रही होती हैं और nehmat को अपने आप में खुशी मिलती है क्योंकि nehmat से ekam ने ये वादा किया था कि वो हरलीन को propose करेंगे ताकि nehmat को खुशी मिले। और ऐसे में हम देखते हैं कि यहाँ पर ekam जो है वो हरलीन को propose भी करते हैं और उनसे एक बात भी कहते हैं कि कभी भी मैं अपनी ज़िंदगी में nehmat का जगह जो है वो नहीं निकाल सकता हूँ, अपने दिल से nehmat को नहीं निकाल सकता हूँ, लेकिन तुम्हारी ज़िंदगी में मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा और तुम मेरे साथ रहोगी। तो इसी के साथ साथ दोनों एक दूसरे को propose कर लेते हैं और अब देखना भी अति ज़्यादा दिलचस्प होगा कि आखिरकार क्या nehmat अपने आप को संभाल पाएंगी कि नहीं, कि उनका प्यार अब किसी और का हो चुका है। वेल, आखिरकार इस पर आपके क्या कुछ है रिएक्शन, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।